नमस्कार, सम्स्कृत भारति द्वारा प्रचाल्य मानस्य, पत्रा चारत द्वारा सम्स्कृतम इती विशयस्य अधिने, कोविद्य पाठ्यक्रमे भवताम सर्वेशाम स्वागतम। अध्य वयं सम्स्कित सहित्यस्य परिचय अस्मिन विशये, तृतियम पाठं पठामाह, तृतिय पाठे वयं इती हासस्य विशये, किन्चित पठामाह, सामान्य तया वयं जानी महा इती हासह इत्यस्य अर्थाह खाह, सर्वदा वयं पठामह, विद्यालेशु, महा विद्यालेशु अथवा विशो विद्यालेशु अपी वयं इतिहास विशये पठामह अत्र अस्मिन पाठ्थे क्रमे वयं सम्स्कृतेन अथवा सम्स्कृतस्य इतिहास विशये अथवा सम्स्कृत साहित्यानाम इतिहासस्य विशये किन्चित पठामः अत्र इतिहास हा इति एकम पदमस्ति एतस्य पदस्य उत्पत्तेहे विशये किन्चित पठामः सामान्यतिया इतिहासस्य उत्पत्तेहे प्रारूपम अर्थात पूर्वम एवम आसित किला इति मनसह यत्चिंतनम तत द्वारा एव इतिहासस्य उत्पत्तिही अभवत्थ इदानिम इतिहासस इत्तुक्ते किमस्ति तस्मिन विशये भवन्तह क्रिपया पुष्टकम उत्घाडएन्दु अश्टशस्थी पृष्टे संस्क्रित साहित्य परिचयहाईति तत्र इतिहासहाईति विशयहास्ति किन्चित वयम यतस्य अध्यानम कुर्मह इतिहास पूर्वम एवम आसित किल इति तस्य सब्दस्य अर्थम वर्नयंति अर्थात पूर्वम एवम आसित तस्मिन विशये यत्र वर्नना भवति ताद्रिशं काव्यम भवति इतिहास काव्यम अर्थात अईतिहासिकं काव्यम इदानिम पुनह आत्रागेंचित पश्यमह पूर्वस्मिन काले जनजीवनम कथम आसित कथम जनानम जीवनम चलतिस्मा कथम जनानाम व्यवहार हासीत, केके मुख्यनायका हासन, समाजे केके मुख्यनेता हासन, अनंतरम जनानाम आर्थिकं, सासकीयं, धार्मिकं, नैतिकं, एदत्सर्वं कथम आसीत, विवस्थाहा कि द्रिश्यहासन कथम अभवत अनंतरम एतेशं सर्वेशं विशयाणं विवर्णं इतिहासे भवती अर्थाद सामान्यतया इतिहासमित यदावयं पश्यामह तदा एतेशर्वेपी विशयाहा इतिहासे आगच्छंती अर्थाद पूर्वं कथमासित कीमासित संपूर्णाम इतिहासे आगत्चती इदारिम अत्रकिंचित पश्या महा इतिहासस्य स्रोतामसी कानी अर्थात कथम वयम इतिहासस्य संकलनाम करतुम शक्नु महा पर्थमम अत्रपश्या महा तत कालीन का व्यानी अर्थात यस्मिन विशये वयम पठितुम इच्छा महा तत कालस्य कानिजन काव्यानी भवन्ति यदी तस्मिन काले कानिजन काव्यानी लिखितानी भवन्ति तानी काव्यानी वयं पठा महा तरही तस्य कालस्य इतिहासम वयं ज्यातुम शक्नु महा अताह प्रथमं तत कालिन काव्यानी आगच्छंते। दूतीयं धन मुद्राहा इदानी मस्माकम हस्ते मुद्राहा संती तत्र गांधिनहा चित्रमस्ती इतो पि भिन्न भिन्न विशयाहा संती भिन्न भिन्न विशयानं संबंधा रत्राहस्ती अताह तेशां द्वारापी वयं इतिहासम ज्यातुम शक्नुमहा अनंतरम दानपात्राणि अितिहासिक काले दानपात्राणियासन तत्रा राजानह स्वनाम तत्सर्वं विलिख्य दानं दत्तवंतहा तद यदिवयं पश्यामह तत्रापी इतिहासस्यास्माकं द्रिष्टिही भवति अनंतरम सिला शासनानी, सिला लेखाह संती, तान लेखां द्रिष्ट्वापी वयं इतिहासं ज्यातुं शक्नुमहा। अनंतरम ताम्र पत्राणी, ताम्र पत्राणी अपी इतिहासस्या सुरुतामसी भवंदी। रामायनम पठित्वा, वयं तत कालीन स्थितेहे अवगमनम करतुं शक्नुमहा। प्राचीन भारते की द्रिषि स्थितीही आसित। जनानम विचारह कहां आसित। अथवा की द्रिषहा आसित। समाजे कथम ते व्यवारित वंतहा, तत सर्वं रामायनम पठित्वा वयं ज्ञातुं शक्नुमहा। अनंतरम महा भारतम इती सामान्यम इतिहास ग्रंथाहे वास्ते। सर्व विधम पी इतिहासम वयं महा भारते प्राप्नुमहा। इतो पी किन्चित यडिवयं आधुनिकं पश्यामहा, तत्र हर्ष चरितं, अनंतरम राज तरंगिनी एताद्रिशाहा, ग्रंथाहा, इतिहास विषय काहा प्राप्यंते। इतानिम किन्चित पुनह कोविद पुस्तकं पश्यामह, अत्र पश्यामह किन्चित इतिहास विषय भारतियानाम द्रिश्टिरेव अन्या आसीत। अत्र किमर्थम एवम लिखितं, सामान्यत्या यदि वयम इतिहासम इतिवश्यामह, तत्र दिनांकह भवति, अब्दह भवति, अनंतरम घटनाह भवन्ति, तेशाम आधारेन वयम इतिहासम ज्यातुम्शक्णुमह, किन्चु अत्र एकम वाक्यम लिखितं अस्ति, इतिहास सविषये भारतियानाम द्रिष्टि रेव भिन्ना किमर्थम यदि अस्माकम ग्रंथान वयं पश्याम हा तत्र कवय हा केवलं स्वस्य नाम एव लिखित वन्त हा घटनानाम सुरतसाम विशये तेशाम अवधारण नास्ति तेना लिखित वन्त हा समयं तेना लिखित वन्त हा क किन्तु ते स्वस्य नाम विलिख्य घटनाया हा यद प्रारूपम तद लिखित वन्त हा। नास्ती त्यस्मात वयं समयं नप्राप्त वन्त हा। कविही स्वयम लिखती अधिकार पत्राणी, शिला लेखनानी, दान पत्राणी, हस्त लिखित ग्रंथाह, पुराणानी, प्राचीन धन मुद्राह, जनस्त्रुत यह, एतेशं सर्वेशं परिशीलनं कृत्वा, अहं इमं ग्रंथं लिखित वान। इत्यताहिवा, वयम इतिहाश विशये, स्पष्टत या न्यातुम् शक्नुमह, तस्मिन काले अर्थाद, राजा तरंगिन्यम, कथं, उलेकाह, अस्ति तत्सर्वं, शुद्धम अस्तिति वयम न्यातुम् शक्नुमह, एवमेव अईतिहासिका ग्रंधानाम वयम अवलोकनाम करतुम शक्नुमहा। विक्रमांक देव चरितम। हेम चंद्रस्य कुमार पाल चरितम। गुर्जर सुमेश्वरस्य किर्ति कौमुदी। गंगा देव्याह वीर कंपन राय चरितम। तिरुमलांबायाह वरदांबिका परिनयाह। रामभद्रांबायाह रघुनाथा भ्युदयं। इति अनेके ग्र प्राप्यंते यतावद वयं इतिहास विशय किन्चित ज्ञाद वंतह इदानिम यदि वयं इतिहास स्य यतेशं ग्रंथानं अवलोकनं कुर्मह तरही इतिहास विशय अस्माकं धारना श्प्रस्टा भविश्यति पुनह अस्माकं अग्रेपी ज्ञानस्य वर्धनं भविश् नमस्कारा